अस्तलाम उलेकुम तो है कैसे हो आप लोगर आगे हो मैं कोड़ बैंड नूवीडियो के साथ तो आज मैं नहीं बोलूँघ लाइक है ठोको आज आपकी मर्जी बोलेंगे आज ठोड़ी सी अलग वीडियो होने वाली है और फिर नॉर्मल हम कोमेंटरी करेंगे जैसे करते हैं तो गाइस अभीना पिछले दिनों में साथ दो आखे हुए एक तो फोड़ा मुझे थोड़ा काफी अजीब लगा काफी सैड वाला था वो तो ऐसा था लेकिन एक था कि उससे बहुत खुशी हुई दोनों आपको उता आता हूं कुछ ताइम पहले मैं टीडियम खिल रहा था है तो आप है करते हों क्या थोटा है भी मतलब इसको उसको ःदा पता भी नहीं है और जो इसने सुना यकीन करे लिया मैं बोला वो नहीं आपके सामने हैंड केम भी है और है क्यों करेंग आपके सामने मरते भी कई बार लेकिन फिर उसने बड़ा ब्रौ मुझे कर लो अब क का डाउट खतम हुए पहले इस माम में हीड़े को मारते हैं जब उसका डाउट हुआ गाइस खतम तो अब एक बंदे का डाउट को मैंने खतम कर दिया अब उस तम बुरा भी लगा यार के सब कुछ सामने होता है और फिर ऐसे एक दूसरे को बिना मतलब डिटेल पता होने के बगएर ऐसे एक को बता दो वह एक को बता देगा आगे बात ऐसे चलती रहती है तो मुझे साउंड आया था सटीमेंट पीछे मैंने नेट किया हैं पर दोनों नौक हुए इनको फिनिश करेंगे तो अच्छी बात किया हुए कि कल ना रात को मैं सोने वाला मुझे फून आ रात का काफी टाइम था आपको डिसर्ब किया तो उससे बहुत खुशी मिली वह सब ना एज में उनकी सब की एज ना गाइस वह सब मतलब शादी शुदा थे चार लोग थे और सब शादी शुदा थे और वह जब मिलने आये उन्होंने बोला कि आप आकसान का प्राउड हो और मतलब जब उन्होंने तारीफ की सच में बहुत खुशी हुई क्यूंकि वह एज में काफी मतलब बड़े थे मेरे अब्बू की एज के थे दो और मतलब 30 35 इज में थे जब उन्होंने बोला काफी खुशी हुई तो मतलब नेगिटिव बाते भी सुनने को मिलती हैं पॉ तो नेगेटिव भी बाते सुनने को मिलते हैं पॉजिटिव भी मिलती है अब मैं हर नेगेटिव बात को क्लियर नहीं कर सकता यह वाला स्कॉड गाइस के लिर किया आज जो मैं अभी आप गेंपले देख रहा हूं यह सिरफ एक ही मतलब आज कहीं गेंपले मैं सबस्ट ट्राय कर रहा था सब्सक्राइब बज़े मैं वीडियो बनाने के लिए बैठता हूं और इसके बाद बेशक एक बज़े तक ना बन देखो गाइस मेरा एक ओल्ड चैनल था आपको बता होगा उसमेना मैंने 100 वीडियो अपलोड की थी और एक वीडियो अपलोड करने में कितनी महनत लगती वो आज आपको आज बता चलेगा उसके बाद गया है उसके बाद गया हम यहाँ पर आया पर मैंने रश्किया प्रे कर भी बिना किसी प्रूफ के कोई आड को हैकर बोल देना है मतलव छोटे बच्चे बिनों को लोक बोल देते हैं यह बन्द हैक करता है क्योंकि भई लिवगते प्रका मर इसने बंदें मार दी और कितनी मुश्किल से एक गेमप्ले मिलता है आप लोग को अपलोड करने के लिए और आप मतलब उसके पीछे के दस गेमप्ले को नहीं देखते हैं उस एक को देखके जज़ कर लेते हो कि बंदा हैकर है या नहीं है तो वो अब सारे बंदे भी ऐसे नहीं है जैसे मैं आपक सणिया मुझसे और उनने बोला कि मलब आपकि konटेट फॉलोगार ते हम लोग chu अगले ने मतलब लोगों ने गले मिला गले मिलके एप्रिशेट किया कि इसमाम पाइप पता चल रहा था कि बंदेंा तुन से आप आ के आपकर से मिलने हैं बहुत दिल से मिलने हैं आप से ऐस मेरे दोस्त का मेरे दोस्त वो है आईसई वाले पकड़ने आगे मतलब उन्हें बहुत अच्छे देखने को मिलता है पॉजिटिव भी देखने को मिलता है काफी हजीव है सब लेकिन जब एक कम मैं नहीं करता है मुझे कोई बोले ना मुझे सच में बुरा लगता है दिल को लगती है लेकिन जो लोग मतलब सपोर्ट करते हैं मैं उनका दिल से शुक्रियादा करना चाहूंगा यह वही गेंप्ले चल रहा है पहले वाला तेरा केल आप देख रहे हमारे हो चुके है और अच्छा आज थोड़ी सी वीडियो अलग हो गई कल से इंशालला नॉर्मल हमारी कमेंटरी की वाली वीडियो आएगी तो आज आसी गुजारा करो आपको बताना है जिम को नहीं पता कि यह सब होता रहता है अपने साथ वह बच्चे ने बोला ना मुझे सच में दुख लगा लेकिन उसको मैंने क्लियर कर दिया मतलब उसका जो शक था ना वह ने दूर किया लेकिन अब ऐसे तो गाइस हजारों अच्छे होंगे ना सबका शक तो दूर नहीं किया जा सकता त आपको खुद थोड़ा सोचना पड़ता है और आज मैं आपको दिखाऊंगा कि मेरा आज कर यह सिर्फ मेरा मंडे मेरा हर दिन ऐसे गुजरता है एक वीडियो बनाने के लिए यह सिर्फ मंडे मैंने इसको नौक किया है यहां पर एक प्लेयर देख रहे हो यह एशिया जैंपिंग कर रहा है लेकिन ना रश भी करना था सरकल छोटा है मझे जोन में जाना था अब जैसी मैंने रश किया मेरा एम खराब हुआ जैसी बात है वो टीपी ले रहा था और मैं हमार गया 15 किल थे पूरा गेंपले सुबह का कितना अच्छा गया मर गया कोई बात नहीं अब मेरी टीम थी यहां पर इन लोगो ना मतलब स्कॉर्ड के दाथ खेलू लेकिन आपको वह मज़ा तो नहीं आएगा ने स्कॉर्ड में तो कोई भी चिंगन ले सकता है तो यह वाला मैंने अकेला खेलना शीरू किया और मैं अकेला ही जाओंगा इस गेंपले में भी ताक यह हमने इसके टीम मेट को फिनिश किया उसके बाद मैं आया जॉर्जपूल बंदे ढूने के लिए मेरी टीम भी लूटी कर रहे थी वो लोग उनको नहीं वीडियो तो मैंने बना इनको क्या फिकर होगी तो इसलिए अकेले हम आये जॉर्जपूल अब मैं जल्दी जल्द अब इन्होंने हमें पानी से निकलने ही नहीं दिया निकलते तो गन निकालते और निकालते तो इनको मारते यह भी आज का इस गेमप्ले ऐसा ही है मैं अज इतने भी आज आप वीडियो देखोगे ना मैं सुबह से ट्राइए यह वो सब ट्राइए है ठीक है एक वीडियो आज का दूसरा ऐसे मैं और भी मरा था लेकिन आपको गिंती के दिखा रहा हूं उसके बाद हम नोगो उत्रे उसूबी था इसबार मेरे साथ हमने आगे रश किया यह बंदे नीचे ना उतर चुके थे तो मैं रश करने जा रहा था मैंने काफी कट-कट कर दिखाया क्योंक नजर आया तो हम इसको मानने जाएंगे इन दोनों को नॉक किया अब बाट था सामने उसका टीम मेट लो था विचारा एकी शॉट गन से नॉक वह फिनिश किया और यह वाला स्कॉर्ट फटम हो चुका था है यहां पर हम लोग पुचिंग की यहां पर हमने किया वह अपना काम बॉट्फायर के बंदे बुलाते हैं और पिर कुछ नहीं बूलूँगा लाइक करो कुछ कॉमेंट करो अज बॉट्फयर करके यह पहला बंदा नॉक किया उसके आएउसके बदा हम थोड़ा और वेट कर दे थे थोड़ा सा और वेट किया ताकि इसके बंदे हैं दूसरा भी आया दूसरा भी नॉक हुआ इसके बाद मैंने का रश करेंगे क्योंकि दो नॉक हैं जाल-जाल दो होंगे और तो हमें रश करना चाहिए रुकेंगे नहीं तो यहां पर हमने इनका तीसरा बंदा भी फिनिश किया ऐसे हमने पहले नोगो क्लियर किया फिर आके पर चिंग की क्लियर किया और फिर हम फ्लेर पर श्रश करने आ गए अठारा लाइफ थी यह फ्लेर ओपन में चली थी तो चारो तरफ से बंदे आजेंगे इस गिंपले में भी तो बंदा एक ही था फ्लेर की पीछे था तो अमने एक ही देखा था तो मैंने का चलो इसको थोड़ा सा ना एंगल चेंज किरके इसको मारते हैं मैंने इसको मारा लेकिन जूबी को किसी और साइड से कान इंटेट पड़ी और यह नौक हो गया इसको पड़ी थी लेफ्ट से मतला अभी का लेफ्ट राइट पर भी बंदे आ जाएंगे मैं आपको बताऊंगा कैसे हमने यह निकाला था कितना हार निकाला था वैसको क्लियर करने में लेकिन मैं आपको बहुत जादा कट करके दिखाऊंगा ताक के यह वाला गेमपले आपको समझ आए इसमें क्या हुआ था यह पर फिर मैंने जूबी को रैब दिया स्मोक कर दिया थे तीनों साइड क्यूंके जादा स्मोक चाहिए थे बंदे जादा थे चा इस स्कॉर्ड के पीछे ना गाइस एक अलग स्कॉर्ड आ चुक है जैसे मैंने आपको बताया वो देखो भी फाइड ले रहे हैं मैंने इसी का फाइदा उठा है कि जलो फाइड ले रहे मैं अकिला रश करता हूं जूबी अलक साहथ देख रहा था तो मैंने पहले काफी काम खराब हो रहाता है यहां पर तो भागेंगे नहीं क्योंकि फैसला कि अब रश करेंगे तीन स्मोक हैं पीछे फाइट हो रही है भुसके मारते हैं तो मैंने रश किया है यहां पर अ यह वहला स्कॉर्ड फिनिश हो चुक है अब यह लोग जिन से फाइट ले रहे थे ना वहले टीम बची है उसके दो बंदे अभी आप देखना एक मुझे नजर आया इसको फिनिश किया नॉक किया अभी में फिनिश करने जा रहा था कि इसका टीमेट इसको कवर देगा अब मैंने यह देखा देखो अब को अब को नजर आया ना घंस के अंदर से कैसे गोली आ रहे थी तो जब आये ना तो मारो मतलब एमो वापस लॉबी में तो लेकर नहीं जानी मुझे गहां सिलता आप नजर आए वहां से क्यों गोली आप से चलेए मैंने ऐसी मारा और दूबी को पहले नॉक किया तो मैंने कार ना इंटर से नॉक किया और इनका दूसरा एक और बंद है तो पीछी जा रहा था इतने दूर से फिनिश भी नहीं कर सकते थे स्मोक भी उसने कर दिया था अच्छे स्कॉर्ड की पहचान होती है अपने टीम मिट को बचाने के यह स्कॉर्ड फिनिश किया इसके बाद पंदरा किलो चुके और सारे बंदे आपके सामने अच्छे मारें तो आप खुद बताओ ऑनस्ली बताओ गाई किया अच्छा नहीं था और कितनी मुश्किलों से निकला था उसके बाद हम जाके मर जाएंगे और मतलब फिनिश आप इसके बाद मैं चत्पे गाया क्यूंकि सबसे अच्छा एंगल था वहां पर लेकिन काफी अच्छा स्कॉर्ड थे भाई एश्या की लॉक्र उसने पहले से नेट कुकर रख था में चत्पे आया नौक हुआ और हमारे जूबी भाया नहीं मार पाए और यहां पर मैं नौक ह मतलब मैं नौक होता हूं तो हम जिन्दा बश्चेंगी यह तो मतलब पता नहीं लिख रखा है यह किसमत में न और इसके बाद हमने दुबारा एक और लगा है यह एक ही दिन चल रहा है जब से मैंने चैनल स्टार्ट किया रोज में ऐसे ऐसे होता है यह सरफ आज का दिन है सामने बंदा टीपी पी लिरता हेल्थ नहीं थी मेरे पास इसको नौक किया इसनी दिर में जू भी नौक हो गया और इसकी टीम ही ने रश्च कर दिया मेरे पास एहमों भी नहीं है सकारल में सरफ साथ गोली थी हमने इसको इसा हुआ है हम पे और यह आज का सूरत हाल सी सरफ आज की रोज ऐसा होता है रोज इतने गेंपले बाद एक गेंपले मिलता है तो बताना कॉमेंट करके अपना अपिनियन और इंशालला कल फिट ट्राइ करेंगे आपके लिए इस